इस तरह से हमने तीस फंदे डाल के ले लिया है। आज का डोरमेट बहुत ही सरल है। चलो हम बनाते हैं। ये पहला फंदा हम इस तरह से बुन लेंगे। ये धागा आगे कर लेंगे। ये एक्स्ट्रा धागा जो बचा हुआ है इसे हम इसी में दबाते जाएंगे और इसे बुनते जाएंगे। इस तरह से हमें बुनना है। ये दो, अब हम ये तीसरा फंदा बुन लेंगे। तीन फंदा बुन के हम ये देखिए तीन फंदा बुन लिए। यहाँ से अब हम इसे आगे ले लेंगे धागा। अब यहाँ से पलट के हम यहाँ से वापस बुनेंगे। इस तरह से ये हमें बुनना है दोस्तों। ये देखिए इसको हम पूरा कर लेंगे ये सिलाई यहाँ से ही। इस तरह से अब हम ये पहला फंदा उतार लेंगे, धागा आगे लेके। एक, दो, अब तीन फंदा हमें और एक्स्ट्रा ले लेना है। पिछली बार हमने तीन फंदे बुने थे, ये तीन ले लिया। ये छः फंदे हो गए दोस्तों। यहाँ से हमने धागा पलट लिया। अब इसे हम फिर से बुनेंगे। ये देखिए यहाँ से इसी तरह से ये सिलाई हमें पूरी कर लेनी है। नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Gharelu Techniques में आप सभी का स्वागत है। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखा करो दोस्तों, तभी आप लोगों को समझ में आएगा ये डोरमेट बना कैसे है। ये पहला फंदा उतार लिया। इसी तरह से हमें इसे बुनते जाना है। अगर आप चैनल पे नए हो दोस्तों तो साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके। हर सिलाई में हमें तीन तीन फंदे करके आगे बढ़ाते जाने हैं। अब ये पूरा करके हम लास्ट में आपको फिर दिखाते हैं। ये यहाँ तक हमने बुन लिया है देखिए। अब इसे हम आगे बुनेंगे। पहला फंदा उतार लेंगे और इसी तरह से हमें इससे पूरी सिलाई बुन लेनी है। पूरी सिलाई बुन के लास्ट में हमारा तीन फंदा बचा हुआ उसे भी हम बुनते जाएंगे। इस तरह की वीडियो बहुत सारी है दोस्तों चैनल पे, आप लोग चैनल पे जाइए और देखिए, आपको डोरमेट की वीडियो बहुत सारी मिल। ये लास्ट का तीन फंदा बचा हुआ था, इसे भी हम बुन लेंगे। ये देखिए ये पूरा हो गया आधा। अब इसके बाद हमें ये सिलाई यहाँ से पूरी कर लेनी है। इसी तरह से हमें पूरा करके फिर हम आपको आगे दिखाते हैं। इस तरह से ये सिलाई लास्ट हो गई। पहला फंदा हम उतार लिए, धागा आगे लेके इसे हम बुनेंगे। ये सिलाई के लास्ट में आके फिर हम आपको दिखाते हैं।
आप लोगों के लिए हम इसी तरह से वीडियो लाते रहते हैं दोस्तों। आप भी कमेंट में बता दिया करो कि आपको किस तरह की वीडियो पसंद है और कितने फंदों की चाहिए होती है। हम उसी तरह से वीडियो बना के आपको बताएंगे। इस तरह से लास्ट में आ गए, ये देखिए लास्ट का तीन फंदा अब हम छोड़ देंगे, फिर धागा आगे ले लेंगे। इसी तरह से अब हमें हर सिलाई में तीन तीन फंदे इस किनारे पे छोड़ते जाना है। इसी तरह से ये डिज़ाइन हमें पूरा कर लेना है। अब ये सिलाई पूरा करके फिर हम आपको दिखाते हैं। आप लोग चैनल पे नए हो दोस्तों तो साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके। सब्सक्राइब करिएगा और मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। इस तरह से ये देखिए ये सिलाई पूरी हो गई। अब हम दूसरी सिलाई में भी इसी तरह से हमें बनाना है। लास्ट का तीन फंदा इस कोने पे जब हमारा बच जाता है फिर हमें वहाँ स्टॉप कर देना है। चलो हम लास्ट तक बिन के फिर आपको दिखाते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर भी कीजिएगा। इस तरह से हम ये देखिए लास्ट में आ गए। पहली सिलाई में हमने तीन फंदे छोड़े थे, अब दूसरी सिलाई में भी हम तीन फंदे छोड़ दिए। इसी तरह से हमें ये सिलाई पूरी कर लेनी है। आगे अब हम इस डिज़ाइन को पूरा करके फिर आपको बताते हैं। ये देखिए इस तरह से हम ये पूरा कर लिए। तीन तीन फंदे हर सिलाई में छोड़ते गए थे, लास्ट का तीन फंदा बचा हुआ है, यहाँ हम बंद कर दिए थे। अब इसे हम इसी कलर से पूरा सिलाई सलंग बुन लेंगे। इस तरह से एक कली बन के तैयार हो गई दोस्तों। हमें चाहे जितना कलर आपको लगाना हो उसी तरह से आप इसे बुन सकते हैं। अब यहाँ से ये सिलाई हम इसी कलर से पूरा करेंगे, फिर आगे पूरा करके आपको दिखाते हैं। अक्सर हम दो कलर में तीन कलर में ही बनाते हैं दोस्तों, इसलिए कि आप लोगों को ज़्यादा झंझटी वाला ना लगे और आप लोग आसानी से ये डोरमेट बना सको। इसी तरह से हम वीडियो लाते रहेंगे। आप लोग हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा और हमारी वीडियो ज़रूर देखिएगा। ये देखिए ये सिलाई हम पूरा कर लिए। अब यहाँ से हम दूसरा कलर लगाएंगे, दूसरी कली बनाएंगे। इसी तरह से ये कली हमारी बनके तैयार हो गई। ये देखिए यहाँ से अब हम हमें उसी तरह से बनाना है दोस्तों। हर सिलाई में तीन तीन फंदे यहाँ से नहीं वहाँ से ही शुरू करना है। जिस तरह से हमने पहले कली में बनाया था उसी तरह से हमें दूसरी कली में भी इसी तरह से बनाना है। ये देखिए ये सिलाई हमने पूरा कर लिया। यहाँ शुरू से ही हमें बनाते जाना है। इसी तरह से हम इसे भी पूरा कर लेंगे। हमारा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए दोस्तों धन्यवाद।